Hello dear students, welcome back to N classes. तो आज का जो हमारा डिस्कशन है वो है क्या, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट के ऊपर, ठीक है। तो आपको जो है बहुत ही basic to advance learning steps के अकॉर्डिंगली जो है मैं इस चैप्टर को डील करूंगा। तो आप लोग जो है इस वीडियो को जो है बहुत अच्छे से देखें और हर एक एक जो इम्पॉर्टेंट जो बातें हैं उसको आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। तो ये चैप्टर जो है आपका बहुत ही ईजी हो जाएगा, ठीक है, और बहुत ही अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं आप इस टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक्स को, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहला जो टॉपिक है, ठीक है, वो है हमारा क्या, स्क्वायर, ठीक है, स्क्वायर। तो एग्जैक्टली जो स्क्वायर होता है, ये जो नंबर होते हैं, जो गिवन नंबर होते हैं, उसी नंबर को जब हम गिवन नंबर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो वो नंबर जो हमें ऑब्टेन होगा वो होगा क्या, हमारा स्क्वायर, ठीक है। तो मैं आपको पहले एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझाता हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल, फिर मैं आपको डेफिनेशन भी बताऊंगा, ठीक है। एग्जाम्पल में देखिए, जैसे गिवन नंबर अगर सपोज मेरा फोर है तो इसी नंबर को जो है हम एक बार और क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। तो फोर इंटू फोर जो होता है कितना होता है, सिक्सटीन। तो ये जो सिक्सटीन होगा वो क्या होगा, स्क्वायर होगा किसका, फोर का, ठीक है, क्लियर है। आइए दूसरा एग्जांपल देखते हैं। जैसे हम आपको ट्वेल्व दिए हैं, ठीक है, तो हम बोल रहे हैं कि ट्वेल्व का स्क्वायर फाइंड करिए। तो सिंपली क्या करना है, इसी नंबर को दोबारा हम क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। तो जो गिवन नंबर होगा उसी नंबर को हम उससे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो हमारा जो नंबर जो ऑब्टेन होगा वो हमारा क्या कहलाता है, स्क्वायर, ठीक है। तो ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व जो होता है वो होता है वन फोर्टी फोर, ठीक है, क्लियर है। तो I hope कि ये क्लियर है। तो स्क्वायर क्या होता है, the number, the, the number, the number obtained, obtained, okay, by, by multiplying, multiplying, multiplying the value of, the value of given number, number by itself, by itself, ठीक है, क्लियर है। तो ये देखिए क्या है, जो नंबर हमें ऑब्टेन होगा, the number obtained by multiplying, क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, the value of the given number, the जो गिवन नंबर का जो वैल्यू है उसको खुद से ही क्या करेंगे, हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ पे जो नंबर हमें ऑब्टेन होगा वो जो होगा क्या होगा, स्क्वायर होगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए मैंने आपको एग्जांपल मैंने समझाया, ठीक है। अभी देखिए सपोज कि कोई वेरिएबल है तो वेरिएबल किसको वो कहते हैं? जैसे ए बी सी डी ये सारे जो है हमारे जितने भी अल्फ़ाबेट्स होते हैं वो हमारे वेरिएबल्स होते हैं। क्यों? क्योंकि इसके वैल्यू असाइन नहीं होते, इसके वैल्यू जो है वो चेंज होते रहते हैं। जैसे ए का वैल्यू देखिए हम वन भी ले सकते हैं, ए का वैल्यू हंड्रेड भी ले सकते हैं, ए का वैल्यू माइनस टू ले सकते हैं, ए का वैल्यू जो है ज़ीरो ले सकते हैं। तो वैसे ही करके बी सी डी का भी सेम वैसे ही होगा, ठीक है। तो इसको जो है हम लोग एग्जैक्टली बोलते हैं क्या, वेरिएबल, ठीक है। तो अगर हम इसको, इस नंबर्स को जो है वेरिएबल्स के फॉर्म में अगर लिखना चाहते हैं तो हम ऐसे लिख सकते हैं। सपोज कि हम ए ले रहे हैं वेरिएबल, ठीक है, वो हमारा क्या होगा, ये हमारा क्या होगा, गिवन क्या होगा, नंबर होगा। क्या होगा, गिवन नंबर। तो ये गिवन नंबर अगर सपोज ए है हमारा, तो इसी नंबर को क्या करेंगे हम, दोबारा मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ए इंटू ए जो हो जाएगा वो क्या होता है, हम लोग ऐसे लिखते हैं क्या, ए का स्क्वायर। तो यहाँ पे जो ये स्क्वायर लिखे हैं इसका मीनिंग ये होता है कि ए जो है वो टू टाइम्स क्या हो रहा है, टू टाइम्स क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। बात समझ आया, ठीक है। और एग्जैक्टली इसको जो है हम लोग बोलते हैं क्या, पावर। क्या बोलते हैं, पावर, ठीक है, क्लियर है। सपोज मैं और एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे अगर एक b है वेरिएबल, ठीक है, तो इसका कोई भी फिक्स वैल्यू हो सकता है, मतलब कोई भी वैल्यू हो सकता है इस b का, ठीक है। तो b और इसी गिवन नंबर को जो है हम फिर से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो क्या हो जाएगा, b into B क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर। तो हमेशा याद रखिएगा कि ये जो होता है इसका मीनिंग क्या होता है कि b को जो है वो दो बार मल्टीप्लाई किया गया है, तो इससे एग्जैक्टली क्या कहेंगे, पावर। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है यहाँ जानने का, नोट करने का, ठीक है, नोट इसको कर लीजिए। नोट क्या करना है कि हमारे जो नंबर्स होते हैं उसे हम दो बार क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। क्या, दो बार, मतलब जो वैल्यू होते हैं उसे हम दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो हमें जो नंबर ऑब्टेन होगा वो हम उस नंबर को क्या कहेंगे, स्क्वायर कहेंगे। क्या कहेंगे, स्क्वायर, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। जैसे सपोज सेवन का अगर मैं बोल रहा हूं कि आप स्क्वायर फाइंड करिए, स्क्वायर ऑफ ऑफ सेवन, तो क्या करना है, सिंपली सेवन का स्क्वायर फाइंड करने के लिए क्या हो जाएगा, सेवन इंटू क्या करेंगे, सेवन, ठीक है, क्लियर। तो सेवन इंटू सेवन कितना होता है, फोर्टी नाइन, ठीक है। तो सेवन का जो स्क्वायर है वो कितना होता है, फोर्टी नाइन, ठीक है, क्लियर है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अभी सेकंड जो टॉपिक है वो है हमारा क्या, ध्यान से सुनिएगा, इसे कहते हैं क्या, परफेक्ट, परफेक्ट स्क्वायर्स, ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर्स, ठीक है, और, और इसे कहा जाता है क्या, स्क्वायर नंबर, स्क्वायर number, ठीक है, क्लियर है, ओके। तो यहाँ पे देखिए होता क्या है कि कभी भी किसी भी गिवन नंबर को जब हम उसी वैल्यू से जो है मल्टीप्लाई अगर हम करते हैं तो हमें जो नंबर ऑब्टेन होता है, जैसे कि 49 हुआ, 4 का स्क्वायर किए थे तो 16 हुआ था, ठीक है। तो कोई भी नंबर को अगर हम गिवन उसी वैल्यू के साथ अगर हम उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें जो नंबर ऑब्टेन होता है, ठीक है, तो उसे जो है कहते हैं क्या, Perfect Square, ठीक है। तो कोई भी एक natural Number है is called Perfect Square, कब, if the square of some natural number, ठीक है, क्लियर है। तो इससे जो होता है इसे क्या कहेंगे, Perfect Square कहेंगे। तो Perfect Square क्या होता है, ठीक है, ध्यान से देखिए, a natural number, a natural number, ठीक है, तो natural Number क्या होता है, काउंटिंग नंबर होता है एग्जैक्टली, ठीक है, is called, is called, इसे कहें, क्या कहेंगे, कॉल्ड Perfect, Perfect Square, ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर्स कहेंगे, ठीक है, और, और ए स्क्वायर नंबर और ए स्क्वायर नंबर, ओके, कब बोलेंगे, if, if it is, it is the square, it is the square of some, of some, some मतलब कुछ, ठीक है, या जो भी गिवन नंबर होगा, ठीक है, natural, natural Number, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, यही है सेम। तो यहाँ पे देखिए 7 जो है एक natural Number है, तो 7 को उसका स्क्वायर कर लिए थे, ठीक है, तो हमें जो नंबर ऑब्टेन हुआ वो 49 हुआ था, ठीक है, तो वो भी जो है क्या है, वो एक Perfect Square है, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो अभी जो है हम लोग कुछ परफेक्ट जो है स्क्वायर्स को जो है हम लोग नोट डाउन करेंगे, ठीक है। चलिए, ठीक है, तो यहाँ पे बात करेंगे क्या, squares, squares of, of natural number, of natural number, okay, from कहाँ से लेंगे, 1 से लेके 20 तक। तो इसको जो है आपको याद भी करना है, ठीक है, क्लियर है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसे जो है आपको याद करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब भी हम लोग न्यूमेरिकल्स करेंगे, ठीक है, तो हम लोग को ये वैल्यू याद होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए 1 का स्क्वायर, तो 1 का स्क्वायर मतलब 1 इंटू 1 होता है, कितना हो जाएगा 1, ठीक है। 2 का स्क्वायर जो होता है 2 इंटू 2 तो कितना होता है 4, ठीक है। 3 का जो स्क्वायर होता है, 3 का स्क्वायर कितना होता है, 3 इंटू 3 9, ठीक है। 4 का जो स्क्वायर है 4 इंटू 4 कितना होगा 16, ठीक है। 5 का स्क्वायर तो 5 इंटू 5 कितना होता है 25, ठीक है। 6 का स्क्वायर जो होता है कितना होता है 36, तो 6 6 थर्टी सिक्स होता है। 7 का स्क्वायर जो हो जाएगा कितना हो जाएगा, 7 इंटू 7 होता है 49, ठीक है। और 8 का स्क्वायर कितना होता है, 8 इंटू 8 कितना होता है 64, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, नाइन का स्क्वायर तो नाइन इंटू नाइन कितना होता है, एटी वन, क्लियर है। और टेन का स्क्वायर जो होता है वो कितना होता है, टेन इंटू टेन हंड्रेड, ठीक है। तो ये क्लियर है। तो वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ठीक है, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, ठीक है, उसके बाद एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, नाइन का स्क्वायर एटी वन और टेन का स्क्वायर हंड्रेड होता है, ठीक है। तो इस वैल्यूज को याद रखिए। चलिए आइए देखते हैं और आगे, ठीक है। इलेवन का जो स्क्वायर होता है कितना होता है, ध्यान दीजिए वन ट्वेंटी वन होता है, ठीक है। इलेवन इंटू इलेवन करिए, ये आ जाएगा क्या, वन ट्वेंटी वन, ठीक है। ट्वेल्व का स्क्वायर जो होता है ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, जैसे कि मैंने अभी जस्ट थोड़ा देर पहले किया था, कितना होता है वन फोर्टी फोर, ठीक है। चलिए थर्टीन का स्क्वायर देखिए कितना होता है, थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, thirteen into thirteen one sixty क्या होता है, नाइन, ठीक है। अभी देखिए फोर्टीन का स्क्वायर जो होता है, ठीक है, कितना होता है बोलिए, वन नाइन्टी सिक्स, ठीक है। फोर्टीन का स्क्वायर जो होता है वो होता है वन नाइन्टी सिक्स, ठीक है। फिफ्टीन का जो स्क्वायर है तो फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन जब करिएगा तो ये होता है क्या, टू ट्वेंटी फाइव, क्लियर है। चलिए फिफ्टीन के बाद क्या है, सिक्सटीन है, तो सिक्सटीन का जो स्क्वायर होता है, ठीक है, होता है कितना, सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन करिएगा आएगा क्या, टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है। देखिए उसके बाद क्या है, सेवनटीन का स्क्वायर करिएगा तो सेवनटीन का स्क्वायर क्या होता है, टू एटी नाइन होता है, ठीक है। उसके बाद जो है एटीन का अगर स्क्वायर करिएगा तो एटीन इंटू एटीन करिएगा तो ये आता है कितना, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर, क्लियर है। उसके बाद नाइनटीन का स्क्वायर करिएगा तो नाइनटीन इंटू नाइनटीन करिएगा तो आएगा क्या, थ्री हंड्रेड सिक्सटी वन, और ट्वेंटी का स्क्वायर जो होता है वो होता है कितना, फोर हंड्रेड, ठीक है। तो ये जो है कुछ स्क्वायर्स है किस कुछ natural Numbers के, ठीक है। और जनरली जो है वन से लेके ट्वेंटी तक तो आपको बिल्कुल भी याद होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही कॉमन नंबर्स है, ठीक है, जिसका जो स्क्वायर्स है आपको याद होने चाहिए, ठीक है, क्लियर है। तो एक बार इसे जो है मैं रिपीट कर दूं, इलेवन का, इलेवन का स्क्वायर होता है वन ट्वेंटी वन, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, फोर्टीन का स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स, फिफ्टीन का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव, सिक्सटीन का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स, सेवनटीन का स्क्वायर टू एटी नाइन, एटीन का स्क्वायर होता है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर, नाइनटीन का स्क्वायर थ्री सिक्सटी वन एंड ट्वेंटी का स्क्वायर जो होता है वो कितना होता है, फोर हंड्रेड होता है। तो इसे जो है आप लोग को क्या करना है, लर्न करना है। क्या करना है, लर्न। तो इसे जो है प्लीज़ और प्लीज़ आप लोग याद करिएगा, ठीक है। मिनिमम जो है वन से ट्वेंटी, मतलब ये मिनिमम है, आप जो है 21 से लेकर के जितना भी और भी आगे है, ठीक है, ये सारे जो वैल्यूज़ हैं आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चलिए, लेकिन मिनिमम जो है 20 तक तो आपको याद होने चाहिए, ठीक है। तो इसे जो है दो तीन बार रिकॉल करिए, ठीक है, इसे रीड करिए और इसको मेमोराइज करने का जो है थोड़ा कोशिश करिए, और आप मल्टीप्लाई भी करके देख सकते हैं कि ये एग्जैक्टली वैल्यू है कि नहीं, ठीक है। तो करना क्या है, सेम नंबर को टू टाइम्स क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। चलिए, तो हम लोग जो है आगे बढ़ेंगे अपने अगले टॉपिक पे, ठीक है। चलिए, तो देखिए कभी भी जो है हम लोग यहाँ पे कभी भी जो जो नंबर दिया जाएगा, जो भी नंबर आपको दिए जाएंगे, ठीक है, तो उसे पता करना है, ठीक है, कि हमारा जो नंबर है ये ये किसी का स्क्वायर है कि नहीं, मतलब कि किसी गिवन नंबर का जो है ये स्क्वायर है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे इस, इसको फाइंड करने के लिए इसे हम एक मेथड होते हैं उसे हम यूज करते हैं। एग्जैक्टली इसे बोलते हैं क्या, प्राइम Prime Factorization, ठीक है, मेथड, ठीक है। क्या बोलते हैं इसे, Prime Factorization Method कहा जाता है, ठीक है। एग्जैक्टली हमें क्या करना है, प्राइम नंबर्स को लेने हैं, तो प्राइम नंबर वो नंबर होता है जो वन एंड इटसेल्फ से जो होता है क्या होता है, डिवाइड होता है, ठीक है, क्लियर है। तो प्राइम फैक्टराइजेशन जो है मेथड को हम लोग यूज करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आइए देखते हैं एक एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। जैसे कि सपोज मैं बोल रहा हूं कि क्या 144 जो है वो एक परफेक्ट, एक Perfect Square है कि नहीं, ठीक है। Is, is 144 a Perfect Square, क्या ये एक Perfect Square है कि नहीं है? तो कैसे पता करेंगे, इसे जो है हम Prime Factorization Method से जो है हम लोग इसको पता करेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या करना होता है, बहुत ही इजी है, ठीक है। तो जो भी गिवन नंबर होता है उसे क्या करते हैं, प्राइम नंबर से क्या करते हैं, कंटिन्यूअसली क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो देखिए कैसे करेंगे, यहाँ लिखेंगे क्या 144, ठीक है, ऐसे एक बॉक्स बनाते हैं, ठीक है, क्लियर। और इसे नीचे भी लिख सकते हैं आप। तो देखिए वन से तो करेंगे नहीं, किससे करेंगे, टू से। तो टू जो है सबसे छोटा प्राइम नंबर होता है और ये इवन प्राइम नंबर है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। यही एक प्राइम नंबर है जो इवन होता है, ठीक है, बाकी सारे जितने भी है सारे ऑड्स होते हैं, ठीक है। तो टू जो है, टू से जब डिवाइड करिएगा तो टू सेवन ज़ा कितना होता है फोर्टीन और टू टू ज़ा होता है फोर, ठीक है? तो कितना आ जाएगा सेवेंटी टू। फिर टू से करेंगे डिवाइड इसे, तो टू से डिवाइड करिएगा तो ये कितना आ जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है, बचेगा वन, ट्वेल्व। तो ट्वेल्व जो है कितने टाइम्स में जाएंगे, सिक्स टाइम्स से, टू सिक्स ज़ा, ठीक है। फिर टू से जो है हम डिवाइड करेंगे इसे, ठीक है, फिर कितना आ जाएगा एटीन, क्योंकि एटीन इंटू टू होता है थर्टी सिक्स, ठीक है। टू से फिर क्या करेंगे, इसे रिड्यूस करेंगे मतलब डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो टू नाइन ज़ा होता है एटीन। फिर आप यहाँ देख सकते हैं कि अब ये क्योंकि टू से नहीं कटेगा, थ्री से कटेगा, तो थ्री भी एक प्राइम नंबर है, तो थ्री से जो है हम इसे डिवाइड करेंगे और आएगा क्या हमारा थ्री। फिर थ्री कितने बार में जाएंगे, वन बार में, ठीक है। तो देखिए 144 को जो है हम प्राइम फैक्टर के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो इसे क्या कैसे लिखेंगे, 144 को कैसे लिख सकते हैं, यहाँ देखिए two into two into two into two into three into three, ठीक है। तो क्या करेंगे, two into two into two into two into three into three, ठीक है। चलिए तो अब करना क्या है, ध्यान से सुनिए, बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये एक क्या है, स्क्वायर नंबर है। तो स्क्वायर में क्या करते हैं हम लोग, क्या करेंगे यहाँ पर ये जितने भी नंबर्स हमारे पास मौजूद हैं अभी, इसके हम क्या करेंगे, पेयर्स बनाएंगे। क्या बनाएंगे, पेयर्स। तो पेयर्स कैसे बनेंगे, सेम नंबर के पेयर बनेंगे। क्या बनेंगे, सेम डिजिट्स के, सेम डिजिट्स के क्या बनेंगे, पेयर्स बनाएंगे, ठीक है। और जितने पेयर्स होंगे वहां से जो है हम एक वैल्यू को क्या करेंगे, वैल्यू का क्या करेंगे, नोट डाउन करेंगे। क्या करेंगे, नोट डाउन करेंगे। इसे मैं समझा रहा हूं एग्जैक्टली, आपको मैं बताऊंगा कि कैसे करना है। तो यहाँ पे सेम डिजिट का पेयर करना है। तो देखिए टू और टू का मैंने पेयर कर लिया एक, ठीक है। यहाँ पे टू और टू है, एक पेयर मैंने कर लिया, ठीक है। तो दो के क्या करने हैं, हमें पेयर करने हैं, ठीक है। दो नंबर्स के जो है, तो दो नंबर मिला करके एक पेयर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है दो दो नंबर को लेकर के क्या करना है, हमें पेयर करना है। तो टू का मैंने कर लिया, टू का कर लिया, और हमने यहाँ पे क्योंकि थ्री और थ्री है, सेम नंबर का है, देखिए, तो हमने यहाँ पेयर किया। अब क्या करेंगे, वन वैल्यू को हम लोग को क्या करना है, नोट डाउन करना है। तो वन वैल्यू को नोट डाउन मतलब टू इंटू टू है, लेकिन हम सिर्फ इसे एक टाइम लिखेंगे, क्या, टू इंटू, और इसको भी जो है यहाँ पे टू इंटू टू है तो इससे भी हम वन टाइम ही लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे थ्री जो है ये टू टाइम्स है, लेकिन इससे भी हम वन टाइम लिखेंगे और इन सारे नंबर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, क्लियर। तो एग्जैक्टली जो है वैल्यू हमारा कितना आएगा, three into two six, six into two twelve, ठीक है। तो एग्जैक्टली जो है आप इसे बहुत ध्यान से अगर देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये एग्जैक्टली क्या है, ये ट्वेल्व का क्या है, एग्जैक्टली स्क्वायर है। क्या है ये, ट्वेल्व का स्क्वायर है, ठीक है। तो ट्वेल्व का जो स्क्वायर होता है वो होता है कितना? 144। तो एग्जैक्टली जो है ये दो पेयर्स के लिए जो है हम एक बार लिखेंगे, आप इसको इस टाइप से भी लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर, ठीक है, टू का स्क्वायर और टू थ्री का स्क्वायर, ठीक है, क्लियर है। तो अभी देखिए एक मैं फॉर्मूला आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए ए इंटू एम अगर इंटू बी इंटू एम है, मतलब अगर हमारा पावर सेम है तो ये दोनों बेस जो है वो क्या होता है, मल्टीप्लाई हो जाता है। इस बात को ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। ये एक्सपोनेंट एक चैप्टर है जिससे ये रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है a into a to the power m into b to the power अगर m होता है तो क्या होता है, ए इंटू बी का पावर क्या होता है, कॉमन पावर हो जाता है m, ठीक है। तो सेम मैंने वैसे ही किया है, ठीक है। और अगर ऐसा रहा a का पावर m into b का पावर m और इंटू अगर c का पावर अगर m रहा तो सेम उसमें अगर पावर सेम से तो हमारे जो है ये नंबर जो है बेस, इसे हम बेस कहते हैं, ये बेस सारे क्या होते हैं मल्टीप्लाई, मतलब a into b into c का क्या हो जाएगा, ये पावर m होगा। तो सेम मैंने ये फॉर्मूला जो है मैंने यहाँ पे यूटिलाइज किया है, ठीक है, क्लियर है। तो आप देख सकते हो इसको a का पावर m मानिए, b का पावर m मानिए, और अगर इसका c का पावर m मानते हैं तो a into B into C हो जाएगा, मतलब थ्री इंटू टू, ठीक है, six, six into two twelve, twelve का क्या हो जाएगा स्क्वायर। तो ट्वेल्व का स्क्वायर ही जो है वन फोर्टी फोर होता है। आप यहाँ से भी जो है आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देख सकते हैं कि ट्वेल्व का जो स्क्वायर है वो कितना होता है वन फोर्टी फोर। तो एग्जैक्टली ये जो है एक क्या है, एक Perfect Square है, ठीक है। और ये किसका स्क्वायर है, ट्वेल्व का। कितना, कितने का है, ट्वेल्व का, ठीक है। I hope कि ये क्लियर हुआ। तो चलिए एक और हम Numericals जो है उसे परफॉर्म करते हैं, ठीक है। चलिए तो एग्जैक्टली जो है आप यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मैं एक नंबर ले रहा हूँ, तो यहाँ पे जो है एग्जैक्टली हम लोग क्या मेथड यूज कर रहे हैं, प्राइम, Prime Factorization, ठीक है, मेथड को हम लोग क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। तो I hope कि ये Prime Factorization Method आपको समझ आए। अगर नहीं समझ आया तो फिर से जो है मैं एक Numerical को कर रहा हूँ, उसे आप जरूर ध्यान से देखें, ठीक है। तो नंबर क्या है, यहाँ पे जो नंबर है मैं ले रहा हूँ, क्या है, वन वन सेवन सिक्स। तो एग्जैक्टली इसे क्या करना है, ठीक है, इसे हम डिवाइड करेंगे, ठीक है, किससे, प्राइम नंबर से। तो टू से करिए तो टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, कैरी जाएगा सेवनटीन होगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर ये कैरी जाएगा टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, क्लियर है। फिर टू से डिवाइड करिए तो टू टू ज़ा फोर, कैरी वन जाएगा, टू नाइन ज़ा टू फोर ज़ा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टू टू वन ज़ा टू फोर ज़ा एट, टू सेवन ज़ा, ठीक है। तो आप सेवन से देखिए कट जाएगा, ठीक है। सेवन भी एक प्राइम नंबर है, तो सेवन कितने बार में जाएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और सेवन वन ज़ा, ठीक है। फिर सेवन से जो है कितने टाइम्स में कटेगा ये, थ्री टाइम्स में, ठीक है। तो देखिए वन वन सेवन सिक्स जो है, ठीक है, इज इक्वल्स टू इसको कैसे लिख सकते हैं, two into two into two into seven into seven into क्या, थ्री। तो आप देखिए यहाँ पर जो है एक पेयर तो बन रहा है टू का, सेवन का पेयर बन रहा है, लेकिन आप यहाँ देख सकते हैं कि एक जो है एक टू और एक थ्री जो है वो अनपेयर्ड है। क्या है, अनपेयर्ड। तो अगर कहीं अगर अनपेयर्ड अगर नंबर आपको दिखता है तो ये जो है ये क्या होगा, not, not a perfect, not a perfect square, ये Perfect Square नहीं हो सकता है, ठीक है, क्लियर। तो कोई भी अगर अनपेयर्ड रहे नंबर, ठीक है, तो वो जो है वो कभी भी एक Perfect Square नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ये बात को जो है ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्लियर। तो ये है हमारा क्या Prime Factorization Method है, जिससे हम लोग क्या करेंगे, एक Perfect Square Number है या नहीं उसे हम फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो आइए नेक्स्ट एक Numerical और देखते हैं, ठीक है। चलिए इसमें भी हम लोग को क्या यूज करना है, Prime Factorization Method, ठीक है। तो नंबर क्या है, ठीक है, ये है हमारा क्या, डिजिट वन ज़ीरो एट नाइन, ठीक है। चलिए तो वन ज़ीरो एट नाइन को लेते हैं, वन ज़ीरो एट नाइन को, ठीक है। आप देखिए इसको थ्री से कटेगा क्योंकि लास्ट में नाइन है, ठीक है, तो थ्री से कहीं ना कहीं ये कट सकता है, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री थ्री ज़ा, ठीक है, क्लियर है। चलिए फिर थ्री से ये कटेगा, थ्री वन ज़ा, थ्री टू ज़ा, थ्री वन ज़ा, और देखिए क्योंकि वन ट्वेंटी वन है तो सिंपली जो है यहाँ इलेवन होगा, क्योंकि इलेवन इंटू इलेवन हमें पता है वन ट्वेंटी, इसलिए मैं बोला कि इसे जो है याद करना बहुत ही ज़रूरी है कम से कम ट्वेंटी तक, ठीक है। तो इलेवन इलेवन ज़ा, तो देखिए वन ज़ीरो एट नाइन जो है उसे कैसे लिख सकते हैं, three into three into eleven into eleven. तो इसके पेयर कर लीजिए, तो इस पेयर्स को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा इलेवन का स्क्वायर, ठीक है, वन ज़ीरो एट नाइन ऐसे लिख सकते हैं। तो वन ज़ीरो एट नाइन जो है उसे कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि जस्ट अभी मैंने बताया कि अगर ए का पावर m है और बी का पावर अगर m है तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, a into B का पावर क्या हो जाएगा m, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पे थ्री है और यहाँ इलेवन है, तो थ्री इंटू क्या हो जाएगा इलेवन का पावर क्या हो जाएगा टू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थर्टी थ्री का जो है स्क्वायर जो होता है वो होता है वन ज़ीरो एट नाइन, ठीक है। चलिए तो देख भी लेते हैं कि थर्टी थ्री का एग्जैक्टली है कि नहीं, तो थर्टी थ्री इंटू थर्टी थ्री करना है क्योंकि स्क्वायर के लिए क्या चाहिए हमें सेम नंबर से Multiplied, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, यहाँ हो जाएगा नाइन और यहाँ पे नाइन, ठीक है। तो इसे ऐड कर लीजिए, यहाँ हो जाएगा नाइन, नाइन नाइन हो जाएगा eighteen, carry one, nine one ten. तो देखिए एग्जैक्टली वन जीरो एट नाइन आ रहा है, ठीक है। तो आई होप कि ये क्लियर है, ठीक है। चलिए, तो ये जो है आई होप कि ये बात आप लोग को क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए तो अभी जो है हमें क्या है, हमें फाइंड आउट करना है एग्जैक्टली कि एक नंबर जो है, अभी हमें, मेरा मोटिव क्या है, हमारा एम होगा क्या, एम होगा क्या कि जो गिवन नंबर है, जो गिवन नंबर है, ठीक है, तो is, is given number a perfect square, perfect square और नॉट, ठीक है। तो ये परफेक्ट जो स्क्वायर जो, जो गिवन नंबर है ये Perfect Square है या नहीं, ये हमें पता करना है। तो एग्जैक्टली हम इसे पता कर सकते हैं बिल्कुल भी, ठीक है। तो अगर if, if it is, it is not a perfect square, perfect square, ठीक है, then, then we can, we can divide, divide और मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई, ठीक है, to get, get a perfect number. तो ये हमारा एम होगा कि अगर कोई गिवन नंबर जो है हमारा अगर Perfect Square नहीं है तो उसे जो है या तो हम डिवाइड करके या तो हम मल्टीप्लाई करके उसे क्या बना देंगे, परफेक्ट नंबर बनाएँगे, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि यहाँ पे दो केसेस होंगे, एक होंगे आपके मल्टीप्लाई के, मल्टीप्लाई के, ठीक है, और एक होंगे क्या, डिवाइड के, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो एक चीज हमेशा याद रखिए, यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं बात बताने जा रहा हूँ, अगर इसे आप ध्यान में देंगे तो आपके सारे Numericals जो हैं यूँ सॉल्व हो जाएँगे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे जो है मल्टीप्लाई के केस में याद रखिएगा कि दी नंबर, दी नंबर या आप ऐसे लिख सकते हो द डिजिट, द डिजिट, ठीक है, in, in the prime, prime factor form, ठीक है। तो प्राइम फैक्टर फॉर्म मतलब कि जब हम प्राइम नंबर के तौर पे जब हम उसको ब्रेक कर रहे थे तो ब्रेक करने के बाद जो नंबर्स हम लिखे हैं तो the digits in the prime factor form which are, which are, which are unpaired, unpaired जो पेयर्ड नहीं है, ओके, तो यहाँ पे the digit in the prime factor form which are unpaired is generally is generally क्या होता है, Multiplied, Multiplied, ठीक है, वंस, ठीक है, वंस। तो क्यों? क्योंकि एक तो ऑलरेडी वो प्रेजेंट रहता है और दूसरा जो है हम क्या करेंगे उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, तो then it becomes, then it becomes, it becomes what, क्या बन जाएगा, Square, Square, या आप इसको कह सकते हैं Perfect Square, ठीक है, Perfect Square, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो डिवाइड के केस में जस्ट क्या होता है, इसका उल्टा होता है, ठीक है। तो the digit, the digit, ठीक है, in the, in the prime factor, prime factor form, okay, which, which are unpaired, unpaired is generally, generally divided, ठीक है, once, once। तो एक बार उसको क्या करेंगे हम, डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। Then, then it becomes what, then it becomes क्या, Perfect, Perfect Square, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो हमारा एम क्या होगा कि हमारे जो गिवन नंबर है वो Perfect Square है कि नहीं, और if it is not, अगर वो नहीं है a Perfect Square, then we can divide और multiply to get a perfect number. तो उसको हम डिवाइड या मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, तो वो परफेक्ट नंबर में चेंज हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई के केस में क्या करेंगे, जो हमारा अनपेयर्ड नंबर होगा उसे हम क्या करेंगे, वंस क्या करेंगे, वंस जो है वो मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। और डिवाइड के केस में क्या होगा, जो अनपेयर्ड नंबर है उसे हम जनरली एक बार क्या करते हैं, हम उसे डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो मल्टीप्लाई के केस में मल्टीप्लाई करेंगे अनपेयर्ड वाले को, और डिवाइड के केस में क्या करेंगे, डिवाइड कर लेंगे अनपेयर्ड वाले नंबर को, ठीक है। I hope it is clear. चलिए, तो आइए एक Numerical देखते हैं, ठीक है। देखिए, तो यहाँ पे जो है मैं एक Numerical ले रहा हूँ, ठीक है, नंबर ए, ये किसके केस में मैं बता रहा हूँ, मल्टीप्लाई के केस में। तो बोल रहा है कि सबसे स्मॉलेस्ट जो नंबर है वो क्या मल्टीप्लाई करेंगे कि ये एक क्या बन जाएगा, एक क्या बन जाएगा, परफेक्ट, Perfect Square बनेगा, Perfect Square बनाना है, ठीक है। तो वो जो है वो स्मॉलेस्ट नंबर को आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, ताकि वो क्या बन जाए, वो क्या चीज में कन्वर्ट हो जाए, Perfect Square में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। चलिए, तो मैं एक डिजिट लेता हूँ, क्या है, 2156, ठीक है, ये हमारा डिजिट है, ठीक है, क्लियर। तो 2156 को क्या करेंगे, इसको लिखेंगे 2, इसको प्राइम फैक्टर मेथड करिए, ठीक है। चलिए, तो प्राइम फैक्टर मेथड करेंगे तो ये 1, यहाँ पे 2 1 ज़ा, ठीक है, यहाँ पे क्योंकि 1 है, छोटा नंबर है तो 0 ले लेंगे, ठीक है, ये हो जाएगा 15, तो 7 बार में 15, सॉरी सेवन बार में फोर्टीन, ठीक है, और वहाँ पे वन बचेगा, वन और सिक्स सिक्सटीन, तो टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। फिर टू से काटिए, टू फाइव ज़ा टेन, टू थ्री ज़ा सिक्स, और वहाँ कैरी बचेगा, ठीक है, तो टू नाइन ज़ा क्या हो जाएगा एटीन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पर जो है फाइव थ्री और नाइन बचा है, तो फाइव थ्री नाइन को जो है यहाँ पे अगर आप थ्री देखिएगा तो थ्री से जो है हम इसे डिवाइड करेंगे तो एग्जैक्टली ये जो है ये आपका डिवाइड नहीं होगा। तो सेवन से करते हैं तो एग्जैक्टली सेवन से देखते हैं तो सेवन सेवन ज़ा हो जाएगा कितना फोर्टी नाइन, तो बचेगा क्या फोर, तो फोर्टी नाइन, तो सेवन सेवन से क्या हो जाएगा फोर्टी नाइन। तो फिर हम देखेंगे क्या सेवन से रिड्यूस करेंगे तो ये हो जाएगा कितना इलेवन, ठीक है, और इलेवन बार में क्या हो जाएगा मतलब ये डिवाइड करेंगे तो वन आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए टू वन फाइव सिक्स को एग्जैक्टली हम क्या लिखेंगे two into two into seven into seven into क्या हो जाएगा इलेवन। तो देखिए टू का पेयर हमारे पास अवेलेबल है, सेवन का पेयर अवेलेबल है, तो अनपेयर्ड कौन है, यही है हमारा क्या अनपेयर्ड नंबर या डिजिट, ठीक है, क्लियर है। तो यही अनपेयर्ड डिजिट को क्या करेंगे, वंस हम लोग क्या कर लेंगे मल्टीप्लाई, क्योंकि मैंने स्टेटमेंट में मैंने अभी जस्ट बताया आपको कि क्या करना है, आपको क्या करना है, वंस क्या करना है, इसको मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे देखिए आप बहुत अच्छे से देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने लिखा है क्या वंस, ठीक है, मल्टीप्लाई। तो वंस क्या करेंगे उसको मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यही जो है हमारा गिवन हमारा क्या है नंबर है, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो यहाँ पर जो है हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे 11 को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो जब हम 11 को यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे इसका मतलब क्या हो जाएगा, two into two into seven into seven into क्या हो जाएगा इलेवन इंटू क्या हो जाएगा इलेवन। तो यही नंबर को क्या करेंगे हम, क्योंकि जो अनपेड नंबर है उसी को हम क्या करते हैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो यही वो स्मॉलेस्ट नंबर है इलेवन जिसको हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये क्या चीज में कन्वर्ट हो जाएगा, एक Perfect Square में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे जो है एग्जैक्टली, तो यहाँ पे लिखेंगे क्या, we will multiply, we will multiply multiply 11, okay, so that, so that, so that क्या हो जाएगा 2156 will become, will क्या, will become what, perfect, perfect square, ठीक है, क्लियर है। तो देखिए यहाँ पे क्योंकि हमको मल्टीप्लाई का केस कहा गया था तो इसलिए हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अगर डिवाइड के केस में बोलता तो ये अनपेड नंबर को ही हम क्या करते यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो ये आपको क्लियर है मल्टीप्लाई का। तो मैं अभी चलता हूँ इसी Numerical को लेकर के डिवीजन के फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डिवीजन के फॉर्म में जो है बात करेंगे जब हम लोग, ठीक है, तो एग्जैक्टली जो है आपको ये पता है कि 2156 में इसे हम कैसे लिखे थे, two into two into seven into seven into eleven. तो अगर डिवीजन का केस कहा गया है तो हम क्या करेंगे, इसी अनपेयर्ड नंबर को क्या कर लेंगे, एक बार क्या कर लेंगे, यहाँ डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। तो आप इस तरह लिख सकते हैं या आप जो है इसको अलग फॉर्म में भी लिख सकते हैं, अलग तरीके से। तो इसे हम कैसे लिखेंगे, यहाँ ध्यान दीजिए, क्या हो जाएगा, two into two into seven into seven into जो इलेवन था बाई क्या कर लेंगे इलेवन। तो इसे डिवाइड कर लिए तो इलेवन इलेवन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा क्या, two into two into seven into seven. तो देखिए अब ये पेयर्ड हो गया है, तो पेयर्ड हो गया तो एग्जैक्टली ये क्या हो जाएगा, एक क्या हो जाएगा, Perfect Square हो जाएगा, ठीक है। तो in order to, in order to, order to make, make two one five six a perfect number, a perfect number, we will, we will क्या करेंगे, divide, divide, okay, two one five six by क्या कर लेंगे, इलेवन, ठीक है, क्लियर। तो आप यहाँ पे नंबर भी देख सकते हैं, चेक कर सकते हो क्या बनेगा, टू का स्क्वायर इंटू क्या आ जाएगा, सेवन का स्क्वायर, तो क्या आ जाएगा, टू इंटू सेवन का क्या हो जाएगा, स्क्वायर, तो सेवन इंटू क्या होगा, फोर्टीन का स्क्वायर, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो ये जो है आपको जो नंबर मिल जाएगा जो ऑब्टेन होगा, ठीक है, तो आप जो है यहाँ से देख सकते हैं कि हमें जो है ये नंबर ऑब्टेन हो चुका है, ठीक है। और 14 का स्क्वायर जो है, ठीक है, आप अगर देखेंगे यहाँ पर तो 14 का स्क्वायर जो है, क्योंकि मैंने आपको बोला था कि आपको याद रखना है सारे जो वैल्यूज दिए हैं हमने, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या है, 14 का स्क्वायर कितना है, 196 है, ठीक है, क्लियर है। तो ये जो है I hope ये क्लियर है आप लोग को। तो यहाँ पे जो वैल्यू हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, 196 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 196, ठीक है, क्लियर है। चलिए तो ये हमारा क्या हो जाएगा, रिक्वायर्ड आंसर होगा। तो I hope कि ये क्लियर है। तो अगर आपसे पर, पर, Perfect Square के बारे में पूछा जाए तो आप बता सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। आपसे अगर पूछा जाए कि कोई नंबर अगर Perfect Square है कि नहीं, तो हम लोग Prime Factorization Method से देखेंगे और नंबर्स को अगर पेयर कर सकते हैं हम, सारे नंबर्स अगर पेयर्ड हैं, ठीक है, तो वो जो हैं क्या होंगे, Perfect Square Numbers होंगे, ठीक है। और अगर इन केस नहीं है तो अगर कहा जाता है कि उसे Perfect Square Number बनाना है तो उसमें दो कंडीशंस आपको दिए जाएंगे, एक मल्टीप्लिकेशन का और एक डिवीजन का। तो जिस हिसाब से पूछा जाएगा उस हिसाब से जो है हम लोग इसको सॉल्व आउट करेंगे, ठीक है। चलिए तो I hope कि ये क्लियर है। तो आगे नेक्स्ट वीडियो में जो है हम लोग और भी कुछ न्यूमेरिकल्स के साथ आगे बढ़ेंगे और हम लोग जो है अगले क्लासेस में जो है हम लोग Perfect Square का जो Properties है, ठीक है, उसे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, क्लियर है। तो हमारे जो नेक्स्ट जो, जो हमारे नेक्स्ट जो वीडियो लेक्चर होगा, लेक्चर होगा वो किस पर होगा, किस पर होगा, कुछ न्यूमेरिकल्स के ऊपर, कुछ न्यूमेरिकल्स के ऊपर, ठीक है, and, and the properties, properties of what, perfect, Perfect Square, ठीक है, क्लियर है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि नेक्स्ट वीडियो में जो है हम लेकर के आपके सामने उपस्थित होंगे, ठीक है। And thank you for the class, और आपका प्यार जो है बनाए रखें, ठीक है। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें और जो रिक्वायर्ड पर्सन है, जो पढ़ना चाहते हैं, जो सीखना चाहते हैं, उन्हें प्लीज़ और प्लीज़ आप फॉरवर्ड जरूर करिए, ये हमारा रिक्वेस्ट है। And thank you for the class and have a great day. Thank you.